जैसा कि आप सभी को पता है, रूस और यूक्रेन के बीच में एक महायुद्ध चल रहा है, जिसको लेकर भारत की जनता भी कहीं ना कहीं डर रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि भारत पर इसका क्या असर पड़ेगा, तो चलिए अब आपको इसके बारे में बताते हैं। भारत की जनता इसलिए डरी हुई है क्योंकि अगर किसी भी विदेश में विश्व में युद्ध चल रहा है तो आखिरकार उसका असर महंगाई पे जरूर पड़ेगा। और हालांकि भारत में भी जो तेल आता है, विमान आते हैं रूस के वहां से, यूक्रेन के यहाँ से, जो भी सामान हमारे यहाँ भारत में आते हैं, जनता के अंदर देखने को मिलेगा। और कहीं ना कहीं इस युद्ध के बाद आंकड़े लगाए जा रहे हैं कि पेट्रोल और डीजल कहीं ना कहीं महंगा हो जाएगा। हालांकि इस युद्ध के बाद कहीं ना कहीं इसका प्रभाव देखने को मिला है तो सोने के अंदर सोना काफी ज्यादा महंगा हो गया था, सोने के दाम बढ़ चुके थे। लेकिन अगर पेट्रोल और डीजल की बात करें तो वो अभी महंगा नहीं हुआ था। लेकिन जिस तरीके से विधानसभा चुनाव चल रहे हैं भारत के अंदर, तो सभी ने आंकड़े लगाए, अंदाजा लगाया कि आखिरकार 10 मार्च के बाद जब ऐलान हो जाएगा उसके बाद सरकार कहीं ना कहीं पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ा देगी। लेकिन इसी को लेकर पेट्रोलियम मंत्री यानी कि हरदीप सिंह पुरी का एक बयान सामने आया। उनका बयान क्या है आपको इसके बारे में बताते हैं। उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि जो भी पेट्रोल और डीजल के दाम कहीं ना कहीं महंगे होते हैं तो ये फैसला जल्दी सरकार नहीं लेती है, ये फैसला लेता है तो कोई वो है ग्लोबल मार्केट। क्योंकि जिस तरीके से विदेश में अंतर्राष्ट्रीय में तेल महंगा होता है, उसके बाद जो भारत में ग्लोबल मार्केट है वो डिसाइड करती है कि आखिरकार पेट्रोल और डीजल के दाम को बढ़ाना है कि नहीं। और इसी के बाद कहीं ना कहीं जो हमारे पास पेट्रोल और डीजल के दाम सुनने में आते हैं तो वो महंगे हो चुके होते हैं। पेट्रोलियम मिनिस्टर ने इसको लेकर साफ तौर पर हमें सफाई दे दी है कि सरकार इस पर अभी कोई फैसला नहीं ले रही और सरकार सिर्फ ऐलान करती है। अब आपको इसी के साथ बताते हैं, अंतर्राष्ट्रीय का कच्चा तेल महंगा हो चुका है, जिसे क्रूड ऑयल बोला जाता है। अब वो महंगा हो चुका है तो लोगों ने, जनता ने, भारत की जनता ने अंदाजे लगाए, क्योंकि उनके अंदर एक भय बैठ चुका है, कच्चा तेल अगर महंगा हुआ है तो कहीं ना कहीं पेट्रोल और डीजल पर इसके अंदर असर देखने को मिलेगा। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय तेल महंगा होने के बाद भी भारत में अगर पेट्रोल और डीजल महंगा नहीं हुआ तो इसकी कहीं ना कहीं बहुत सारे आंकड़े लगाए जा रहे हैं, बहुत सारे अनुमान लगाए जा रहे हैं कि आखिरकार ये महंगा क्यों नहीं हुआ तेल। तो बहुत से लोगों ने कहा कि अभी विधानसभा चुनाव चल रहे हैं भारत के अंदर, तो हो सकता है 5 राज्यों में, जैसा कि आप सभी को पता है, चुनाव चल रहे हैं, लेकिन सही सभी को लग रहा है कि 10 मार्च के बाद पेट्रोल और डीजल महंगे हो जाएंगे। इसी के साथ आपको बता दें कि हमारे देश में 2 साल से कोरोना चल रहा है, जिसके बाद कहीं ना कहीं लोगों ने महामारी से सामना किया है। इस महामारी के चक्कर में सभी कुछ बंद हो चुका था, लोगों की स्थितियां खराब हो चुकी थी। इसी के बाद हो सकता है कि शायद इस वजह से भी अभी तक ये फैसला नहीं लिया गया है पेट्रोल और डीजल बढ़ाने का। हालांकि आपको पता होगा 1 रुपये सीएनजी पे बढ़ चुका है, जिसको लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा यानी कि कांग्रेस सरकार ने भी एक मौका मिल गया था कि अगर दूसरी सरकार आएगी तो अभी से महंगाई देखने को मिल रही है। विपक्ष ने इसमें मौका छोड़ा नहीं, उन्होंने साधा निशाना, क्योंकि उन्होंने कहा कि 1 रुपये सीएनजी महंगा कर दिया है, जनता को भी पता नहीं कितना और परेशान किया जाएगा। आपको बता दें कि अभी तक फिलहाल पेट्रोल और डीजल के दामों को लेकर ऐसी कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है कि वो महंगा होगा, लेकिन 10 मार्च के बाद हो सकता है कि सरकार, पेट्रोलियम मिनिस्टर वगैरह सब ये फैसला लें, तो इसको लेकर अभी कोई ऐसी जानकारी सामने नहीं आई है। लेकिन क्या लगता है, रूस और यूक्रेन के बीच में जिस तरीके से युद्ध चल रहा है, तो क्या इसका असर भारत की जनता पर पड़ेगा?
अपनी राय जरूर साझा करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ज्यादा अपडेट्स के लिए फॉलो करें Outhum News. धन्यवाद।